हेलो बच्चों, today we are going to start chapter kitchen cure. ये kitchen cure आपका GK का है, class third का, ठीक है। तो इसे हम शुरू करते हैं। Some plants possess medicinal value, they can be used as remedies for certain disorders. Read the given statement carefully and name the plants using the help box. ठीक है, तो इसमें some plants, some plants possess medicinal value, इसमें कुछ प्लांट्स दिए गए हैं जिनके जो, uh, उनकी जो, उनकी जो मेडिसिनल वैल्यूज़ हैं उनकी कुछ, ठीक है, they can be used as remedies, उनको किस तरीके से यूज़ किया जाता है उन प्लांट्स को, उनकी रेमेडीज़ वैल्यूज़, मतलब एक तरीके से जो दवाइयों के तरीके उनको यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या है, इट यूज़, फर्स्ट है it used for reducing toothache, it used for reducing toothache, ठीक है। जब हमारे दांतों में दर्द हो जाता है तो उसको कम करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, क्लोव। क्या यूज़ करते हैं हम, clove, C L O V E, ठीक है। कैसे लिखेंगे इसे हम, C L O V E, clove, C L O clove, ठीक है। उसके बाद question two, it helps to reduce nausea and vomiting. तो कौन क्या है वो, फनल। फनल सीड्स आपने सुना होगा, फनल सौंफ को बोलते हैं, सौंफ जो होती है उसको फनल बोलते हैं, ठीक है। Fennel seed, F E double N E L, fennel, ठीक है। इसके बाद में क्या है, it prevents allergies, it prevents allergies, तो क्या है वो, अनियन। क्या है वो, onion, O N I O N, onion, ठीक है। उसके बाद question four, it is natural antiseptic and healer. ये आपकी नेचुरल जो प्राकृतिक, प्राकृतिक क्या है, ये एंटीसेप्टिक है और हीलर है। तो वो क्या है आपकी, टर्मरिक। क्या है वो, हल्दी। जो टर्मरिक, जो टर्मरिक होती है वो क्या होती है कि आपका एंटीसेप्टिक, उसका भी काम करती है ये, ठीक है। कभी ये कई बार आपके लग जाती है हाथों में, तो क्या करते हैं, कोई ब्लड वगैरह खून वून निकल आते हैं हाथ में, कई बार लग जाती है आपके, तो क्या करते हैं थोड़ी सी उस पर हल्दी लगा देते हैं, तो उससे क्या है कि वो एक हील, हीलर का काम करती है वो, ठीक है। उससे ब्लड निकलना बंद हो जाता है, ठीक है। और ये एंटीसेप्टिक भी होती है, क्लियर। तो क्या है वो, टर्मरिक, क्लियर, जिसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, हल्दी, हल्दी, ठीक है। इसको हिंदी में हल्दी बोलते हैं और इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, टर्मरिक, ठीक है। तो टर्मरिक की स्पेलिंग कैसे याद करोगे, टी यू आर टर, एम ई आर मर, रिक, म रिक, आर आई सी रिक, ठीक है। टर्मरिक, ट टी यू आर टर, एम ई आर म रिक, आर आई सी रिक, ठीक है। इस तरीके से टर्मरिक की स्पेलिंग लर्न हो गई। इसके बाद में क्वेश्चन फिफ्थ है। फोर फिफ्थ क्या है, it is used during cold and cough, मतलब ये इसको सर्दियों के टाइम में और खांसी वांसी खांसी हो जाती है तब इसका यूज़ किया जाता है। तो क्या है वो, बेसिल। बेसिल मतलब पहले बेसिल की स्पेलिंग देख लेते हैं, बी ए बेसिल, एस I L सिल, बेसिल। तो बेसिल को क्या बोला जाता है, तुलसी। क्या बोला जाता है उसको हिंदी में, तुलसी। ठीक है, जो तुलसी होती है वो आपकी खांसी जुकाम में, इसमें सर्दी उसमें यूज़ होती है। ठीक है, अच्छा उसके बाद क्या है, नेक्स्ट है आपका six, it is used in mouth wash and ointment for headache. तो क्या है वो? मिंट। माउथ वॉश जैसे कई बार मुंह में स्मेल आती है तो मुंह, उसके मुंह में स्मेल आने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, जैसे कि हमारे स्मेल बंद हो जाए, स्मेल ना आए, इसके खुशबू सी माउथ को एक तरीके से वॉश कर देते हैं अंदर से, तो क्या है वो? मिंट। मिंट मीन्स पुदीना। ठीक है, तो पुदीना कैसे लिखते हैं? पुदीना। ठीक है, पुदीना। पुदीना आपने देखा होगा, आप आपके पेरेंट्स मम्मी पापा आपके यूज़ करते होंगे सब्जी वगैरह या, या फिर उसमें जैसे कभी शिकंजी वगैरह बनाते हैं तो उसमें पुदीना डालते हैं। ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं? मिंट। ओके, इसके बाद है सेवन। सेवन क्या कह रहा है आपका? It helps in digestion. Digestion में क्या हेल्प करता है आपका? जिंजर। जिंजर मीन्स अदरक। जो आपका अदरक होता है जिंजर, ये आपका डाइजेशन में हेल्प करता है। आप कोई भी खाना वाना खाते हैं, अगर आप अदरक वगैरह उसमें यूज़ करते हैं तो आपका क्या है, डाइजेशन उसको जल्दी डाइजेस्ट कर देता है। तो कैसे लिखोगे जिंजर की spelling? Gin, J G I N gin, G E R जर, जिंजर। समझ में आ गया? <clears throat> उसके बाद में क्या है, it keeps the heart healthy. ये क्या है, हमारे जो हार्ट को क्या रखता है, हेल्दी रखता है, मतलब स्वस्थ रखता है। तो क्या है, गार्लिक। कहते हैं कि गार्लिक आपको खाना चाहिए, कच्चा गार्लिक भी बहुत फायदेमंद होता है। तो गार्लिक मीन्स क्या होता है आपका, लहसुन। क्या होता है, लहसुन। ठीक है, तो गार्लिक को लहसुन बोलते हैं। और गार्लिक की स्पेलिंग कैसे लिखोगे, जी ए आर, गार्लिक, एल आई सी, लिक। समझ में आ गया, गार्लिक को क्या बोला जाता है, लहसुन। क्लियर हो गया। चलिए आपका ये कंप्लीट हो गया है। पेज नंबर टू करते हैं अब हम। ओके, मतलब इसे नेक्स्ट करते हैं। ठीक है, तो आज इसमें हम कंप्लीट GK कर लेंगे जो आपके पूरे September में जो आपके एग्ज़ाम वगैरह में आती है, तो September के हिसाब से हम पूरी GK फिनिश कर लेंगे। क्लियर? तो आप इन्हीं वीडियोस को देख लीजिएगा, आपको फिर कंप्लीट आपकी GK हो जाएगी। इसके बाद में क्या है, please them correctly, place them correctly. तो ठीक है, तो इसमें देखा दे रखा है कि given below are five group of animal. हमें नीचे क्या दिए गए हैं, five group of animals. The animals in each group can be place under one category. उसको जो, जो आपके जो ये एनिमल्स दिए गए हैं इसको हमें कैटेगरी में रखना है। ठीक है, take the help from the help box and write the correct categories. ठीक है, तो आपको यहाँ पे ये ग्रुप में दिए गए हैं तो हमें उन कैटेगरीज का ये बताना है कि किस कैटेगरी में आ रहा है ये एनिमल। ठीक है, तो शुरू करते हैं इस क्वेश्चन इसको हम। जैसे कि आपका दे रखा है मॉस्किटो, क्या है आपका ये मॉस्किटो, हाउस फ्लाई, बी। तो ये किस में आते हैं, इंसेक्ट की कैसे कैटेगरी में आ, आ, आते हैं ये। ठीक है, किसकी कैटेगरी में आते हैं, इंसेक्ट। ये जो जितने भी छोटे छोटे से ये जो मक्खी मच्छर होते हैं, ये सब किस, इनको क्या बोला जाता है, इंसेक्ट बोला जाता है। In I N in, S E C sec, ठीक है, इंसेक्ट। क्लियर हो गया। उसके बाद में क्या कहता है, ये क्या है, shark, shark, S H A shark, sea horse and salmon. तो ये किसमें आते हैं, ये क्या है सभी आपके फिशेस हैं। ये क्या है आपके फिश, ठीक है, फिशेज है आपके, मछलियाँ हैं ये सभी, ठीक है। उसके बाद ये, अच्छा, इसके बाद में थर्ड, थर्ड क्या कह रहा है, किंग फिशर, वल्चर, स्पैरो, ये सभी क्या आपके बर्ड हैं, ये, ये सभी क्या है आपके पक्षी हैं, ठीक है। क्या है ये सभी आपके bird, B I R D bird, ठीक है। इसके बाद क्या कह रहा है ये, अब ये आपके हो गए लिजार्ड, टॉर्टोइज, क्रोकोडाइल। तो ये क्या है आपके रेप्टाइल्स। रेप्टाइल्स क्यों होते हैं बेटा, क्योंकि ये रैंक के चलते हैं। देखो लिजार्ड रैंक के चल रही है, ये टॉर्टोइज भी रैंकता हुआ चलता है कि स्पीड से नहीं चलता, क्रोकोडाइल भी आपका रैंक रैंक के चलते हैं, तो इनको रेप्टाइल्स बोलते हैं, ठीक है। Okay, rep, R E P, rep, T I L E S, reptiles. Clear हो गया। अच्छा, इसके बाद में क्या है, वेल, एलिफेंट, बियर। तो ये क्या है आपके मैमल्स हैं। ये क्या है, ये मैमल्स, क्या है ये मैमल्स, ओके, स्तनधारी। अब हम शुरू करने जा रहे हैं birdwatch, ठीक है। क्या है आपका birdwatch, शुरू करते हैं। Birds make nest at different places, ठीक है, different place and with different materials, ठीक है। जो आपके जो बर्ड्स होते हैं, पक्षी जो होते हैं, वो क्या करते हैं आपके वो नेस्ट बनाते हैं, घोंसले बनाते हैं डिफरेंट प्लेस पर, अलग-अलग जगह पर बनाते हैं और उनके मटेरियल भी डिफरेंट होते हैं, ठीक है। Match the birds with their nest, ठीक है। जैसे कि आपका टेलर बर्ड हो गया, टेलर बर्ड क्या करता है, नेस्ट मेड ऑफ लीव्स, ठीक है। जो टेलर बर्ड है वो क्या करता है, वो नेस्ट को बनाता है टेलर बर्ड। ये टेलर बर्ड क्या है आपका, tailor bird nest made of leaves, ठीक है। जो आपका दर्जी पक्षी होता है वो क्या करता है कि लीव्स को जो है अपने उससे चोंच से सीलता जाता है उसको, ठीक है, इसलिए उसको टेलर बर्ड बोला जाता है। पीजन, पीजन क्या करता है, पीजन नेस्ट ऑफ पेबल्स, जो पीजन है वो क्या बनाता है, किस तरीके से बनाता है, नेस्ट ऑफ पेबल्स, ठीक है। कोयल, कोयल क्या करती है, ये अपना नेस्ट ही नहीं बनाती, ठीक है। Koel, koel do does not make nest, ठीक है, koel does not make nest. उसके बाद में वुड पिकर, वुड पिकर क्या है, ये क्या करता है, हम्म, ये है आपका nest in hollow of tree, किसमें बनाता है, nest in the hollow of, of a tree, ये रहा वुड पिकर, ओके। इसके बाद में क्या है, बुलबुल, बुलबुल, बुलबुल क्या करती है, बुलबुल कप शेप्ड नेस्ट, जो बुलबुल का जो, अ, आपका नेस्ट होता है वो किस शेप में होता है, कप, कप शेप का वो ने, ने, नेस्ट बनाती है। जैसे कप होता है इस तरीके से, कुछ इस तरीके का वो बनाती है, कप शेप का वो, ठीक है। इसके बाद में क्या है, वीवर बर्ड। वीवर बर्ड कैसे बनाता है आपका, Nest hang down from branch of the tree, कैसे बनाता है? Nest hangs down from branch of the tree, means इस तरीके से बनाता है कि वो जो ब्रांच होती है उस पर वो लटका रहता है वो, तो इस तरह hang down from the branch of tree, तो बीवर बर्ड जो होता है, ठीक है। इसमें ये वीवर बर्ड का दिखा रखा है, तो इसका देखो किस तरीके से लटका हुआ है ये, हम्म, ये वीवर बर्ड है और इसका ये जो नेस्ट है इस तरीके से हैंग डाउन है, ये नीचे की तरफ लटका हुआ है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्या है आपका, रीड द क्लू, ठीक है, read the clue given below and solve the following puzzle. तो क्या है आपका, ये क्या है आपका, V U L T U R E vulture, क्या ये वल्चर, हॉक, कोयल, ठीक है, के ओ ई एल कोयल, ये क्या है आपका, O S T ostrich, ostrich, ठीक है, पिकॉक और क्या है आपका, स्पैरो, ठीक है। तो आपको क्लू दे रखा है इस तरीके से। तो यहाँ पे क्लू में क्या दे रखा है, critically endangered bird of India. तो क्या है, जो कि बहुत ज़्यादा इंडेंजर्ड है, जो कि अभी खतरे में है और वो ख़त्म होने वाले हैं वो animals. Critical endangered bird, bird मतलब पक्षी ऑफ इंडिया। तो कौन से बर्ड हैं वो, कौन से पक्षी हैं वो जो कि अभी फिनिश होने वाले हैं, ख़त्म होने वाले हैं, जो हमें फ्यूचर में कभी दिखाई नहीं देंगे, तो कौन से हैं वो, वल्चर। कौन से हैं वो, वल्चर, ठीक है। इसके बाद में क्या है, fish sorry flesh eating bird, जो कि फ्लैश ईटिंग बर्ड कौन सा है आपका, hawk. Flesh eating bird hawk. Lazy bird, lazy bird कौन सा आपका, कोयल। जो कोयल होती है वो क्या आपकी लेजी होती है, वो खुद का नेस्ट नहीं बनाती है, वो वो दूसरे वो जो कोए का जो नेस्ट होता है उसी में अपने अंडे रख कर चली जाती है। अच्छा, flightless bird, flightless fly flightless bird कौन सा आपका, ऑस्ट्रिच। आपको पता है ऑस्ट्रिच का वेट इतना होता है कि उड़ भी नहीं सकता। हुँ? इसके बाद में क्या, bird that flies over short distance, ऐसे बर्ड्स जो कि फ्लाई करते हैं बहुत कम डिस्टेंस में, ज़्यादा ऊंचे नहीं फ्लाई कर पाते हो क्योंकि उनमें वेट बहुत ज़्यादा होता है। तो कौन सा है वो, पिकॉक। पिकॉक है, पिकॉक में आपने देखा होगा कितना वेट होता है, तो वो ज़्यादा ऊंचाई तक, वो ज़्यादा डिस्टेंस तक वो फ्लाई नहीं कर पाते हैं, वो कुछ ही देर यहाँ से कुछ ही दूरी तक ही वो फ्लाई कर पाते हैं। सोशल बर्ड, सोशल बर्ड कौन सा आपका, स्पैरो। जो आपने देखा होगा स्पैरो आपके घर के आसपास भी कहीं गाँव में देखना कभी, तो वहाँ पे जगह जगह स्पैरो मिल जाएंगे आपको, क्योंकि वो सोशल बर्ड होती है, ठीक है। ओके, तो आपका ये यहाँ पे ये कंप्लीट हो गया है। इसके बाद हम नेक्स्ट शुरू करते हैं, health is wealth, ठीक है। Pick the name of different food item from puzzle and put them correct column below. Okay, तो pick the name of different food item from the puzzle. इसमें आपको पजल दे रखी है और इसमें से हमें फ्रूट्स ये जो ये ले रखे हैं, ये आपको जो है फूड आइटम्स दे रखे हैं, इनमें से हमें ढूंढ ढूंढ के इसमें लिखना है, ठीक है। तो इसमें एक क्या है, R for energy gives food. आपके एनर्जी गिव्स फूड कौन से हैं, राइस, ठीक है। तो आप इसमें राइस को इसमें ढूंढ लेना, इसमें मिल जाएगा।
ठीक है, दूसरा क्या है? वीट, तीसरा शुगर, ठीक है। बॉडी बिल्डिंग फूड कौन से होते हैं? बॉडी बिल्डिंग फूड होते हैं आपका जैसे मिल्क हो गया, फिश और एग। क्वेश्चन आएगा कि बॉडी बिल्डिंग फूड कौन से हैं? बॉडी बिल्डिंग फूड कौन से जिससे आपकी बॉडी क्या बिल्ड होती है, मतलब जिससे, जिससे आपके प्रोटीन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है ना उसमें, तो प्रोटीन किससे मिलता है आपको? ये आपका मिल्क हो गया, एग और फिश, तो ये बॉडी बिल्डिंग में हेल्प करते हैं। क्वेश्चन आएगा कि एनर्जी गिव फूड कौन से होते हैं? क्वेश्चन क्या आएगा? एनर्जी गिव फूड, जिससे हमें एनर्जी मिलती है उस फूड के नाम बताइए, तो कौन से होते हैं? राइस, वीट और शुगर, इनसे हमें एनर्जी मिलती है, ठीक है। क्वेश्चन थर्ड होगा आपका इम्यूनिटी बिल्डिंग फूड, जिससे आपको इम्यूनिटी मिलती है, तो वो कौन सा है? वो एप्पल, ठीक है। एप्पल हमें डेली खाना चाहिए क्योंकि इम्यूनिटी के लिए काफ़ी अच्छा होता है ये एप्पल, ऑरेंज और मैंगो, ये सभी इनसे क्या है आपकी इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत होता है, इससे आपको इम्यूनिटी मिलती है। क्लियर। इसके बाद में क्या है? जंक फूड। जंक फूड कौन से हैं? सभी को पता है और बच्चे पसंद भी बहुत करते हैं, जैसे आपका बर्गर, ठीक है, बर्गर हो गया, पिज़्ज़ा, चिप्स, ये सभी क्या है आपके, आ, ये क्या बोलते हैं आपके, ये जंक फूड है आपके, ठीक है। चलिए इसके बाद में हम दूसरा शुरू, इसके बाद शुरू करते हैं हम space territory, ठीक है। space territory में क्या है? Look at the picture showing the solar system. हमें इस पिक्चर को देखना है, ये क्या शो कर रहा है? Showing the solar system and answer the question that follow, ठीक है। सौर मंडल, सोलर सिस्टम क्या होता है? सौर मंडल, ठीक है, उसमें सारे सूर्य और सूर्य के अलावा और सारे ग्रह होते हैं, उसको हम सोलर सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। जैसे आपको इसमें दिखा रखा है, इसमें ये आपका मरकरी है, वीनस, अर्थ, मार्स, जुपिटर, ठीक है, काफ़ी बड़ा ग्रह होता है जुपिटर जिसको, ठीक है, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून, तो ये सभी क्या आपके सोलर सिस्टम का पार्ट है ये सभी, ठीक है, ओके। इसके बाद में इसको हम कंप्लीट करते हैं तो क्वेश्चन करते हैं, how many planets are there in solar system. तो आपके प्लेनेट्स, आपके कितने सारे प्लेनेट्स हैं सोलर सिस्टम में, कितने ग्रह हैं, कितने हैं? एट। कितने हैं टोटल? एट हैं। कैसे हैं? One two three four five six seven और एक और होगा इसमें एट, ठीक है। तो ये टोटल कितने हैं आपके? एट हैं। क्लियर हो गया। इसके बाद में क्या है? Name the largest planet in solar system. तो लार्जेस्ट कौन सा है? देखो ये है सबसे बड़ा लार्जेस्ट। तो लार्जेस्ट में इसमें क्या है? जुपिटर। तो जुपिटर क्या आपका लार्जेस्ट है, ठीक है। ये, ये जुपिटर सबसे बड़ा दिख रहा है आपको इसमें, तो ये आपका सबसे बड़ा है, इसको जुपिटर बोलते हैं, लार्जेस्ट प्लेनेट, ओके। तो इसके name the planet which has sixty seven moons. ऐसा प्लेनेट बताइए जिसके सिक्सटी सेवन मून्स है, मतलब सिक्सटी सेवन क्या उसके चांद हैं, चंद्रमा जिसे हम बोलते हैं। जैसे पृथ्वी का एक चांद है, ठीक है, तो उसकी कितनी रोशनी होती है, सोचो ये ये कितना बड़ा है, इसमें सिक्सटी सेवन मून्स होते हैं। तो ये क्या जुपिटर, जुपिटर में ही आपके सिक्सटी सेवन मून्स हैं, ठीक है। ये जुपिटर सबसे बड़ा है और इसी में सिक्सटी सेवन मून है इसके अंदर, कितने हैं? सिक्सटी सेवन मून। क्लियर हो गया।
इसके बाद में क्या कह रहा है ये? Name the planet on which we lives. उस प्लेनेट का नाम बताइए जिस पे हम रहते हैं। तो आप बताइए कौन सा है वो? अर्थ। अर्थ पर ही तो रहते हैं हम, पृथ्वी, ठीक है। पृथ्वी कैसे लिखते हैं? पृथ्वी, पृथ्वी, ठीक है। अगर हम इसको ऐसे लिखेंगे तो क्या बन जाएगा? ये पृथ्वी, ठीक है। तो ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी है, तो इसको ये गलत है, ओके, ये वाला ठीक है। नेक्स्ट करते हैं हम, name the planet which is known as red planet. Red planet के नाम से किसको जाना जाता है? मार्स, क्योंकि ये बहुत पास में है सन के, ठीक है, मंगल। अच्छा, इसके बाद में क्या है? Name the brightest planet. Name the brightest, जो सबसे ज़्यादा चमकीला है वो क्या है? वीनस। वीनस क्या सबसे ज़्यादा चमकीला ग्रह है, ब्राइटेस्ट प्लेनेट बोला जाता है इसको, ठीक है। तो इसमें कुछ दे रखा है, solve the following crossword puzzle. Crossword, crossword puzzle है, जैसे स्टार नियरेस्ट टू अर्थ, तो स्टार्स नियरेस्ट जो सबसे ज़्यादा ये क्वेश्चंस आएंगे। क्वेश्चन वन क्या है? स्टार, ऐसा स्टार जो कि अर्थ के सबसे ज़्यादा पास है, तो कौन सा है वो? सन। सन आपका सबसे ज़्यादा पास में स्टार है, ठीक है। स्टार्स तो और भी हैं लेकिन वो इतनी दूर हैं कि वो सन के पास में नहीं है। मैं आपको ये पिक्चर्स भी दिखा देती हूँ। देखो ये पिक्चर्स है आपकी, ये क्या है आपका? सन है, ये क्या है आपका? ये सन। और अर्थ कहाँ है यहाँ पे? अर्थ, तो ये अर्थ के काफ़ी पास में है, ये ज़्यादा दूर नहीं है, ठीक है। तो जो स्टार है वो आपका सन सबसे पास में है अर्थ से, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन क्या कह रहा है नेक्स्ट, और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हीं में से क्वेश्चंस बनेंगे। नेक्स्ट आपका glowing heavenly body, glowing heavenly body, तो क्या है वो? स्टार, ठीक है। इसके बाद nearest planet of sun, nearest planet जो सन के जो सबसे पास में जो ग्रह है, प्लेनेट प्लेनेट जो है कौन सा है वो? मरकरी है। सबसे पास में जो क्लोज है वो कौन सा है? मरकरी। देखिए इस पिक्चर में देख लो, इसमें सबसे पहले मरकरी, ये सन है और सन के जस्ट पास में क्या है आपका? मरकरी है। तो सोचो इसमें कितनी गर्मी रहती होगी, ये बिल्कुल सन के बिल्कुल जस्ट पास में है। थर्ड नंबर पे ये का अर्थ है, तो यहाँ पे ना तो इसलिए जीवन संभव है। अगर ये अर्थ आपकी यहाँ पर होती तो यहाँ पर भी जीवन संभव नहीं होता, क्योंकि सन में इतनी गर्मी होती है कि वो हमसे बर्दाश्त ही नहीं होती। तो यहाँ से यहाँ तक बिल्कुल एक्चुअल डिस्टेंस है, इसलिए यहाँ पर हमारा जीवन संभव है। यहाँ पर भी जीवन संभव नहीं है क्योंकि वहाँ तक सन की रोशनी ही नहीं जा पाती है, अंधेरा अंधेरा हो जाता है। तो वहाँ पर इतनी ठंड रहती है उधर, मतलब आ, कुछ भी, तो इस वजह से जीवन ऐसी जगह पे भी संभव नहीं हो पाता है। तो अर्थ पर आपका जीवन संभव है, ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन क्या कह रहा है? Full moon day. Full moon day को क्या बोला जाता है? पूर्णिमा बोला जाता है। जिस दिन फुल मून, जिस दिन पूरा चांद निकलता है उसको क्या बोला जाता है? जैसे पूरा चांद निकल आता है तो उसको बोला जाता है पूर्णिमा। हिंदी में कैसे लिखेंगे इसे? पूर्णिमा, है ना, पूर्णिमा, ठीक है, पूर्णिमा, ओके। इसको पूर्णिमा बोला जाता है और इंग्लिश में इस तरीके से पूर्णिमा लिख देंगे इसको। क्लियर हो गया? चलिए अब नेक्स्ट करते हैं, आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं अब, ओके।
तो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं no hunting please, no hunting please. तो इसमें क्या करना है हमें, इसमें आपको ये आगे पीछे दे रखे हैं, अनक्रैम्बल वर्ड हैं ये, इनको ठीक करना है। Unscramble the word and find out their names. जैसे आपको यहाँ पे दे रखा है जी आर आई टी ई, तो इसको हम ठीक करेंगे तो क्या बन जाएगा, टाइगर। क्या ये टाइगर। यहाँ पे देखो ये क्या है, स्पून बिल। तो क्या है, कैसे लिखोगे, S P double O N spoon bill, B I double L bill, spoon bill. ठीक है, ये क्या आपका एलिफेंट। ये आपको वर्ड जो है आगे पीछे दे रखे हैं, आपको ठीक तरीके से लिखने हैं। आगे ये क्या दे रखा है आपका, हॉर्न बिल। क्या बोला जाता है इसे, इस पक्षी को बोला जाता है horn, H O R N horn, B I double L bill. Leopard, ठीक है, एल ई ओ ले pard, P A R D pard, ठीक है, याक, ठीक है, ये क्या है आपका याक। क्लियर हो गया। इसके बाद में ये क्या डियर, क्या है ये डियर। यहाँ पर रीड लिख रखा है ना, तो सबसे पहले डी डबल ई और फिर लास्ट में आर। ये क्या आपका पाइथन, क्या है आपका ये पाइथन। तो पाइथन की स्पेलिंग क्या है, देखो P Y P Y T H O N, तो ये क्या बन गया आपका पाइथन। इसके बाद में ये आपको पिकॉक टाइप में दे रखा है पी फोर, ठीक है, पी पी फोर, ठीक है, P E A F O W L P four. तो इस तरीके से आपका ये कंप्लीट हो गया है ये, ठीक है। अब नेक्स्ट करते हैं, तो सारा GK इसमें कर लेंगे, जो आपके September में जो आपका syllabus आता है वो सारा हम अभी कर लेते हैं। एक ही वीडियो में आप पूरे September का syllabus देख लीजिएगा। जब आपका एग्ज़ाम होगा September का तो आप इस यही वीडियो देख लीजिएगा, यही आपका एग्ज़ाम में आएगा, लगभग ये सारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। इसमें क्या दे रखा है आपका group names, ठीक है, ग्रुप नेम है आपके, तो क्या है, different types of groups are given below. Okay, different types of group are given below, add one more name to each group, ठीक है। तो इसमें हमें एक नेम और ऐड करना है, ठीक है। आपको ये ग्रुप्स के नेम दे रखे हैं, लेकिन हमें इसमें एक नेम और ऐड करना है, ठीक है। जैसे आपका रिलीजन, ठीक है, रिलीजन, तो रिलीजन्स में क्या आपका हिंदुइज्म, जैनिज्म, तो एक और हम ऐड करेंगे तो कौन सा, बुद्धिज्म, ठीक है। कैसे लिखोगे बुद्धिज्म, बो धी, डी एच आई धी सम, S M S M Buddhism, ठीक है। इसके बाद में क्या दे रखा है आपका ये मेमोरियल, इसको कर लेते हैं हम मेमोरियल्स। तो मेमोरियल्स में कौन कौन से मेमोरियल हैं आपके, राजघाट, शक्ति स्थल, फिर क्या है वीर भूमि, ठीक है। कैसे लिखते हैं वीर भूमि, वीर, वीर भू, बी एच यू भू मी, वीर भूमि, ठीक है। उसके बाद में रिलीजियस फेस्टिवल, रिलीजियस फेस्टिवल क्या होते हैं, जो कि आपके जिसका जो भी धर्म होता है, रिलीजन होता है, उसके अकॉर्डिंग मनाते हैं, वो आपके रिलीजियस होते हैं। जैसे कि आपका हिंदू धर्म है, जिसको हम सनातन धर्म भी बोलते हैं, एक्चुअल में इसका नाम सनातन ही है।
ठीक है, तो क्या है आपका होली, ठीक है, होली, होली क्या आपका रिलीजियस फेस्टिवल है, ठीक है। दिवाली, तो और क्या है आपका ईद, ये भी क्या आपके रिलीजियस फेस्टिवल हैं, ठीक है, ये आपके नेशनल फेस्टिवल नहीं होते। नेशनल फेस्टिवल क्या होते हैं, जो कि पूरा राष्ट्र बनाता है मिलके। तो जैसे रिपब्लिक डे हो गया, रिपब्लिक डे को क्या बोलते हैं, गणतंत्र दिवस। कैसे लिखते हैं इसे, गण, गणतंत्र, गणतंत्र, ठीक है, तो इसको बोला जाता है डे मीन्स दिन, गणतंत्र दिवस, दिन को दिवस भी बोला जाता है, ठीक है, जिसका पर्यायवाची दिन का पर्यायवाची क्या होता है, दिवस, ठीक है, ओके। इसके बाद में क्या है, independence day. Independence day, independence day को बोलते हैं स्वतंत्रता दिवस। तो कैसे लिखेंगे, स्व, स्वतंत्रता, स्वतंत्रता दिवस, डे मीन्स दिवस या दिन, ओके। इसके बाद में क्या है, ये भी क्या आपका नेशनल है, जिसमें आपको गांधी जयंती आ गया, तो गांधी जयंती भी क्या आपका नेशनल, पूरा राष्ट्र मनाता है, ये कोई रिलीजन फेस्टिवल नहीं है, ये आपका नेशनल फेस्टिवल है, ओके। इसके बाद में क्या है, हार्वेस्ट फेस्टिवल। हार्वेस्ट मतलब जो आपकी जो हार्वेस्ट फसल जो होती है उसके फेस्टिवल कौन कौन से हैं, पोंगल, ओनम एंड बैसाखी। कैसे लिखेंगे, बै, बी ए आई, बै, सा, खी, खे से क्या बनता है, के एच, बैसाखी, ठीक है, ओके। हिंदी में कैसे लिखेंगे, बै शा, या फिर सा है तो बैसाखी, बैसाखी, ठीक है। अगर शाह होता तो ऐसा अच्छा आता, तो सिंपल से है तो ऐसे है, ठीक है। वे बैसाखी, बै, ठीक है, बी है तो बै आ जाएगा, वे नहीं आएगा, बैसाखी। क्लियर हो गया। इसके बाद में क्या है आपका फोर्ट, फोर्ट दे रखे हैं, जैसे रेड फोर्ट हो गया, आगरा फोर्ट हो गया, ऐसे ओल्ड फोर्ट हो गया, ठीक है। इसके बाद में लैंग्वेज, लैंग्वेज कौन कौन सी है, हिंदी, तमिल और कन्नड़ा, कन्नड़ जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, ओके, कन्नड़। इसके बाद में क्या है, रिलीजियस प्लेस कौन से हैं, रिलीजियस प्लेस है द्वारका, जिसमें भगवान के जो प्लेस होते हैं, अमरनाथ और बद्रीनाथ। कैसे लिखोगे बद्रीनाथ, बी ए डी, बद, बद री, Badrinath, N A T H, Badrinath, ठीक है। तो आपका ये भी कंप्लीट हो गया है। अब नेक्स्ट करते हैं, ओके। इसमें दे रखा है आपका पजल आउट, मीन्स एक तरीके से अनक्रैम्बल वर्ड है, उनको आपको ठीक करना है, ठीक है, ठीक है। ये अनजम्बल बोल जिसे बोलते हैं, इस तरीके से है, तो इसको ठीक करना है, okay. Jumbled name, unjumble the name and write them in space provide and the first one has been done for you, ठीक है। एक बार हम इसे रीड कर लेते हैं। Given below are the pictures of some hill station. आपको ये जो आपको जो पिक्चर्स दे रखी हैं नीचे, वो कुछ हिल स्टेशन है, ठीक है, with their jumbled name, with their jumbled name, ठीक है। Unjumbled the name and write them in space provided.
The first one has been done for you. Clear? जैसे आपको दे रखा है यहाँ पे डल हाउस, ठीक है, यहाँ पे आपको आगे पीछे दे रखी है ये, आ, आपको जम आ, वैसे दे रखी है ये, ठीक है, अनसम वर्ड दे रखी है, ठीक है, ओके। तो इसके बाद में जैसे ये आपको दे रखा है, जैसे हम्म जैसे आपको ये दे रखा है, ये क्या आपका गैंगटोक, क्या है आपका ये गंगटोक, ठीक है, कैसे लिखोगे? G A N G Gangtok, T O K टोक, ठीक है, यहाँ पे आपके आगे आगे पीछे दे रखे हैं, ठीक है, तो इनको हमें ठीक करना है, तो इसको क्या बोलेंगे? Gangtok, G A N G Gangtok, T O K टोक। ये आपका कौन सा हिल स्टेशन है ये वाला? ऊटी, क्या आपका ये Ooty, double O T Y Ooty. इसके बाद में ये क्या दे रखा? <clears throat> कुल्लू मनाली, क्या है ये आपका? कुल्लू मनाली, के यू एल यू कुल्लू, म ना एन ए ना ली, ठीक है, कुल्लू मनाली। इसके बाद में क्या दे रखा है आपका? दार्जिलिंग। देखो कितना सुंदर है ये पिक्चर, तो ये क्या है आपका दार्जिलिंग, कैसे लिखे? डी ए आर दार ज लिंग L I N G लिंग, क्लियर। इसके बाद में दे रखा शिमला, ये क्या आपका S H I M L A Shimla. तो ये सभी क्या आपके हिल स्टेशन है, क्लियर। एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, डल हाउस, गैंगटोक, उसके बाद में आपका ऊटी, कुल्लू मनाली और क्या आपके दार्जिलिंग, शिमला। तो ये सभी क्या हैं आपके हिल स्टेशन हैं, क्लियर।